हाय फ्रेंड्स, कल का दिन बहुत पावन है क्योंकि कल है आखिरी सोमवार, पूर्णिमा भी है और रक्षाबंधन का त्यौहार। तो कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे पता है सब बिजी रहने वाले हैं कल, और कल सबसे पहले तो सुबह से ही हर किसी का सेल्फ लव स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि चाहे वो मैरिड हो या अनमैरिड हो, सब तैयार होते हैं, सब रेडी होते हैं। ओके, और ये बात बहुत अच्छी है पूर्णिमा की, रक्षाबंधन की। ठीक है, आप लोगों के लिए कल के दिन को मिस करना बिल्कुल भी मैं बोलूँगी कि ऐसा मत करना, ज़रूर अपने अपने रिचुअल्स टेक्निक करना। ओके, सुबह आपका रक्षाबंधन दोपहर तक ख़त्म हो जाएगा, दोपहर के बाद ही है एक्चुअल में वैसे टाइमिंग्स, और उसके बाद रात में अपनी एक्टिविटीज़, अपने विशेज़ के लिए आप ज़रूर कीजिएगा। कल आखिरी सोमवार है तो यस, जितने भी लोग शिव जी की पूजा करने जा रहे हैं, शिवलिंग पे जल चढ़ा रहे हैं, वो तो करेंगे ही करेंगे। ओके, रक्षाबंधन के लिए बता देती हूँ, जिस टाइम पे सिंपल सा एक RITUAL कीजिएगा। जितने लोगों ने भी क्रिस्टल राखी ली है उनको तो मैंने बता ही दिया है, आप लोग जो नॉर्मल राखियाँ भी बांध रहे हैं उनके लिए भी पहले राखी को स्मज कर लें। स्मज का मतलब धूप बत्ती या अगरबत्ती या इंसेंस, सेज, पालो सैंटो, इनमें से कोई भी चीज़ अवेलेबल है। धूप बत्ती जनरली हर एक के पास मिल जाती है, उसको जला के उसका धुआं दिखाएं। ओके, धुआं दिखा करके स्मज करें। स्मजिंग क्या होता है, हम एक्चुअल में उसमें एक पार डाल रहे होते हैं और जो भी उसके साथ जिस टाइम पे किसी ने उसे बनाया है, बांधा है, या फिर इतनी दूर से वो ट्रैवल करके आया है, अलग अलग लोगों के हाथ लगते हैं, इमोशंस होते हैं उस टाइम पे। ठीक है, वो सारी एनर्जीज़ को वहाँ से हम थोड़ा क्लेंस करेंगे, क्लियर करेंगे और फिर यस, आप ये स्मजिंग करके, मतलब राखी बांधने से थोड़ी देर पहले जब आप पूजा की थाली अपनी तैयार कर रहे होते हैं, उसी टाइम पे आप ये स्मजिंग कर लें राखी की। ठीक, राखी की स्मजिंग करने का मतलब है उसको जो भी पैकेट में है वो उसमें से निकाल करके ही आपको उसमें दिखाना, ये नहीं कि आप वो प्लास्टिक में है और ऊपर से आप दिखाए जा रहे हैं धूपबत्ती या अगरबत्ती या कोई भी धुआं, कोई भी स्मोक आप दिखा रहे हैं, वो काम नहीं करेगा। तो उसको पहले निकाल लीजिए, फिर उसको स्मज कीजिए। ओके, ये स्मजिंग के बाद जिस टाइम पे आप राखी बांधेंगे उस टाइम पे बांधते वक्त हर गांठ में आप अपने भाई के लिए पॉजिटिव अफर्मेशन दे सकते हैं। ओके, उसकी लंबी उम्र के लिए, हेल्थ के लिए, वेल्थ के लिए, प्रोटेक्शन के लिए सबसे ज़्यादा यही ज़रूरी होता है। ठीक है, और जो लोग अपने भाइयों की शादी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ओबियसली उनके लिए कि उनकी सोलमेट आ जाए, अच्छे से जीवन साथी के साथ उनकी शादी हो। ओके, सो इस तरह से अपने भाइयों के लिए आप अपनी अफर्मेशन हर गांठ पे बोल सकते हैं। जितने विशेस हैं उतने गांठ लगाइए, आप टाइट not बांधिए और फिर वो राखी आप उनको बांध दीजिए। ठीक है, जिस टाइम पे आप तिलक करते हैं उनके थर्ड आई को टच करते हो आप यहाँ पे, राइट, यहाँ पे जब हम तिलक करते हैं उस तिलक को करते समय भी आप उनको अफर्मेशन दे सकते हो। अफर्मेशन नहीं, सिर्फ अपनी इंटेंशन, अपनी ब्लेसिंग्स दीजिए। आप उनके थर्ड आई पे जब ये तिलक कर रहे हैं उस टाइम पे आप उनको पॉजिटिविटी दे सकते हैं।
राइट। अपनी एनर्जी उनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो उनको हेल्प करे, ठीक है। ये है आप लोगों के लिए। एंड जो ब्रदर्स जो भी अपने बहनों के साथ से राखी बंधवा रहे हैं, फिर उनको गिफ्ट्स वगैरह दे रहे हैं, उस टाइम पे भी प्लीज़ आप हो सके तो अपने गिफ्ट्स में अपने पूरे अफर्मेशन के साथ, पूरे पॉजिटिव फीलिंग के साथ दीजिए, ओके। ये तो हो गया राखी से रिलेटेड। रात की बात कर लेते हैं। पूर्णिमा की रात इंपॉर्टेंट है। मॉर्निंग तो आप लोगों का सेल्फ लव स्टार्ट हो जाता है, तो बोलने की ज़रूरत ही नहीं है मुझे कि कल का दिन आप लोगों के लिए सेल्फ लव के लिए है, सबको करना ही करना है। अपने पूजा अर्चना आप करोगे ही। रात के टाइम पे जब आप आते हैं उस टाइम पे, क्योंकि कल की पूर्णिमा बहुत इंपॉर्टेंट है, full moon बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। सो मैं अभी सिंपल इतना बोलूँगी कि सबसे पहले जितनी भी नेगेटिविटी है, जो भी ब्लॉकेजेस हैं, उसको रिमूव करेंगे। आपको चाहिए एक पेपर और एक सिज़र, ठीक है, और एक छोटा सा बाउल ले लीजिए, कोई कटोरा या कुछ भी ले लीजिए, उसमें पानी भर के एक चम्मच नमक डाल दीजिए, ओके। इसको लेकर के आराम से एक जगह बैठे हैं आप। घर में जो भी टेंशन्स हैं आपके, आपकी लाइफ में जो भी परेशानियां चल रही हैं, जो भी दिक्कतें हैं माइंड में, विशेस को लेकर के मैनिफेस्ट करने में प्रॉब्लम आ रही है, और जो भी मतलब आपकी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी लिखिए, ठीक है। परेशानियां लिखनी है जो आप फेस कर रहे हो वो सब कुछ लिख दो, जितने भी दिक्कतें हैं वो लिख दो। आप अपने बारे में लिख सकते हो, अपने फैमिली मेम्बर्स के बारे में लिख सकते हो, सबके बारे में लिख लो, ओके। जितना लिखना है उतना लिखो। लिखने के बाद आप क्या करोगे, ये जो बाउल है आपने ले रखा है जिसमें मैंने सॉल्ट बोला कि रखना है, एक चम्मच नमक डाल करके आप बैठिए इस बाउल में पानी डाल करके, और फिर ये जो पेपर आपने जिस पे लिखा है इसको सिज़र से काटेंगे आप, ओके। कैंची, सिज़र एक ऐसा चीज़ है कि जब हम उसको चलाते हैं कुछ ना कुछ कट करते हैं। हम कहते हैं खाली सिज़र्स मत चलाओ, राइट। क्यों? क्योंकि येस डेफिनेटली नहीं चलानी चाहिए। हम कभी कभी पॉजिटिव थॉट्स को भी कट डाउन कर देते हैं, राइट। इसलिए सिज़र्स हम हमेशा कुछ ना कुछ शेप देने के लिए यूज़ करते हैं, कुछ ना कुछ हम कट कर रहे हैं तो किसी मकसद से कट कर रहे हैं। वैसे ही अभी जब आपने ये पेपर पे अपने सारे नेगेटिव थॉट्स लिखे हैं, अब इसको आप कट करिए छोटे छोटे पीसेस में, जैसे भी जिस भी मर्जी से कट करना है कट करो। इंटेंशन सिर्फ इतना कि ये जितनी नेगेटिविटी है इन सबको कट डाउन करके ख़त्म कर रहे हो। जैसे जैसे आप पेपर कट करते जाएंगे, ये पेपर का टुकड़ा उसी पानी में गिरेगा जो सॉल्ट वाटर है, ठीक है। उसमें सारा का सारा ये टुकड़ा गिरा के आप इसको थोड़ा अच्छे से हिला दें, मिला दें, रात भर के लिए छोड़ दें इसको। मॉर्निंग में इस पानी को फेंक दें। फेंकने का मतलब कहीं भी पेड़ पौधे में डाल दीजिए, कहीं पे भी डिस्पोज कर दीजिए, क्योंकि ये नेगेटिविटी थी जो आपने एलिमिनेट की। इसको मूनलाइट में नहीं रखना है, ओके, सो इसको सिर्फ अपने घर के कहीं कॉर्नर में ही आप रात भर के लिए छोड़ दीजिए, मॉर्निंग में आप इसे डिस्पोज कीजिए। जिन लोगों के पास भी क्रिस्टल्स हैं वो अपने सारे क्रिस्टल्स अपने ब्रेसलेट निकालिए, एक प्लेट में रखें, उसके ऊपर नॉर्मल पिंक सॉल्ट हो, वाइट सॉल्ट हो किचन का, वो डाल दें, सॉल्ट वाटर नहीं, उसको ऊपर से डाल करके रात भर के लिए छोड़ें। सुबह आप इसको निकालें, इसके अंदर से ये जो सॉल्ट आपने उसके ऊपर डाला है इसको पानी में मिला करके डिस्पोज कर दीजिए। ओके, एंड इसके बाद अपने ब्रेसलेट को हल्के पानी से वॉश करके वापस पहने, राइट। ये हो गया। इसके अलावा एक काम और करेंगे, अपनी विशेस से रिलेटेड जो करना है आपको, प्लीज़ बे लीफ टेक्निक कीजिए। बे लीफ टेक्निक बहुत हेल्पफुल है। ओके, सो बे लीफ लीजिए, उसके ऊपर लाइट कोड लिखें 0010110, अपनी विशेज़ लिखें प्रेजेंट टेंस में। अगर मल्टीपल विशेज़ है तो मल्टीपल बे लीफ लीजिए, तेज पत्ता लीजिए और हर तेज पत्ते पे अपने विशेज़ लिखो, लाइट कोड ज़रूर लिखना, ठीक है। ये लिखते हुए फिर इसके बाद आप हर बे लीफ को जला देंगे। ओके, रिलेशनशिप वाले बे लीफ को अलग तरीके से यूज़ करेंगे, उनको मैं बता देती हूँ। आप आपके पर्सन, राइट, दोनों एक होना चाहते हैं, दिक्कतें बड़ी सारी हो सकती हैं, फैमिली नहीं मान रही है, थर्ड पर्सन का इशू है, कास्ट इशू है, आपका पर्सन ही स्टैंड लेने को तैयार नहीं है, ठीक है। ये सारी प्रॉब्लम्स आप सॉल्ट वाटर में कर चुके हो ख़त्म। अभी आप अपनी विशेज़ के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप क्या करोगे, एक बे लीफ पे सबसे पहले एक इन्फिनिटी का साइन बनाओगे। ओके, इन्फिनिटी के साइन के अंदर जो दो पार्ट्स होते हैं, एक पार्ट में आप अपना नाम लिखोगे, दूसरे पार्ट में अपने पर्सन का नाम लिखोगे, राइट। और ऊपर इन्फिनिटी के साइन के ऊपर आप सबसे पहले ये लिख दोगे जो मैंने लाइट कोड बोला था 0010110। ओके, ये लिखने के बाद इस तेज पत्ते को आप हाथ के बीच में रखेंगे, आंखें बंद करेंगे और ऐसा विजुअलाइज करेंगे कि ये जो इन्फिनिटी का साइन है ये ओपन हो रहा है खुल करके। जैसे इन्फिनिटी का साइन कैसे होता है, अगर हम एक रबर को ट्विस्ट करें तो इस तरह से, और वो रबर अगर ट्विस्ट करके ओपन हो तो खुल जाता है, वापस से एक सर्कल का फॉर्मेशन हो जाता है। बस वैसा ही आपको विजुअलाइज करना है कि ये इन्फिनिटी का सर्कल अब ओपन होके कंप्लीट एक एनर्जी सर्कल बना रहा है, जिसमें कि आप आपके पर्सन दोनों एक हो रहे हैं हमेशा हमेशा के लिए। और आप दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी परेशानियां हैं, रुकावटें हैं बेसिकली ना, वो सब ख़त्म, राइट। ये क्षण भर का विजुअलाइजेशन आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा। इस तरह से विजुअलाइज करने के बाद आप इस बे लीफ को जला देंगे, जला करके डिस्पोज करेंगे। ओके, ये तो हो गया आपके छोटे मोटे जो भी विशेज़ हैं उसके लिए आपने करना है। ये इन्फिनिटी का सर्कल क्या हम बाकी किसी विश के लिए कर सकते हैं?
आप चाहें तो कर सकते हैं, एक पार्ट में आप अपना नाम लिखें, दूसरे पार्ट में आप अपनी विश लिखें, लाइक जॉब, ठीक है, एक पार्ट में अपना नाम, दूसरे पार्ट में जॉब, और फिर ये लाइट कोड हर साइन के ऊपर रहेगा ही रहेगा। और फिर आप इसको हाथ में रख के विजुअलाइज कर सकते हैं एज if कि ये इन्फिनिटी ओपन होके सर्कल फॉर्म कर रहा है और आपको आपकी जॉब मिल रही है, तो दोनों एक हो रहे हो। ओके, सो ये जो दूरियां हैं दोनों के बीच में, ये गैप जो हमेशा हमारे माइंड में रहता है कि हमारी विश है, हम हैं, लेकिन फिर भी मिलना अभी बाकी है, तो ये जो बाकी वाला सेक्शन है ना उसको ख़त्म कर रहे हैं हम। अपने सबकॉन्शियस को वो थॉट they रहे हैं कि अभी हमें वो चीज़ कम्प्लीटली हमारे पास है, और यही तो चाहिए प्रेजेंट टेंस में, इसीलिए तो बोलते हैं हम, राइट। इस चीज़ का ध्यान रखोगे आप तो इस तरह से ना आप अपनी बाकी चीज़ें भी कर सकते हो। हेल्थ से रिलेटेड जो भी लोग करना चाहते हैं उनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कल की रात के लिए पानी अपना एनर्जाइज करिए। एक बॉटल पानी लीजिए, ठीक है, उस पानी पे एक वर्ड, स्विच वर्ड जो मैंने बोला था, आप प्लीज़ एक पंचामृत वर्ड किसी भी एक स्ट्रिप पे लिख करके उस बॉटल पे पेस्ट कर दीजिए और इसको रात भर के लिए मूनलाइट में छोड़ दीजिए। मॉर्निंग में लेके आए, आप इस पानी को धीरे धीरे कंज्यूम कर सकते हो, एक दिन, दो दिन, जितने भी दिन में, ठीक है। ये आपको हेल्प करेगा, काफ़ी हेल्प करेगा आपके हेल्थ के लिए, राइट। जो भी घर में और कोई भी अगर बीमार है तो उसको भी आप ये पानी का बॉटल उसके नाम से आप प्रिपेयर करके रख सकते हैं। आप उस चिट पे हो सके तो उसका नाम लिखिए और फिर पंचामृत लिख करके आप स्टिक करें, फिर उनको पीने के लिए दें। पीने से पहले पंचामृत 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 इस वर्ड को एटलीस्ट 4 से 5 बार रिपीट करके फिर पियो आप। ओके, सो ये छोटे छोटे रिचुअल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं आप सबके लिए, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा मैजिक बॉक्सेस, उनको ज़रूर आप मूनलाइट में रख दें रात को, उसमें अपने विशेज़ ऐड करें या निकालें, जो मैनिफेस्ट हो गई हैं उसको डिस्पोज करें, जो नई विशेज़ हैं उनसे रिलेटेड अफर्मेशंस लिख करके रखें। जिनको नहीं पता मैजिक बॉक्सेस क्या होते हैं, कुछ नए जॉइनीज होंगे अभी यहाँ पे, वो यूट्यूब के सर्च में डालिए magic box by Suman Sharma, या मैं यहाँ पे भी एंड स्क्रीन पे लगा दूँगी, आप उसमें देख लीजिए। बहुत सिंपल सा एक बॉक्स बनाते हैं लेकिन काफ़ी मिराकुलस होता है और हेल्प करता है हमें विशेज़ मैनिफेस्ट करने में, ठीक है। तो वो मैजिक बॉक्स आप लोग बना के अपने पास रख सकते हैं। एक बार हमने शुगर स्पेल किया था रिलेशनशिप के लिए, उसने काफ़ी हेल्प किया है। तो अभी भी मैं बोलूँगी आप लोग अपने रिलेशनशिप में और मिठास घोलने के लिए सिंपल एक्टिविटी कीजिए। एक छोटा सा जार ले लो आप, ठीक है, आप कांच की बर्नी ले सकते हैं छोटी सी, या फिर कोई और भी, अगर बिल्कुल कांच की कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है आपके पास तो जो भी आपको कोई कंटेनर मिलता है वो ले लो और उसको आप चीनी से भर लो, ठीक है, शुगर से भर लो उसको, और उसके अंदर एक छोटा सा येलो कलर का पेपर बनाओ, येलो कलर का चिट लो, अगर नहीं है तो नॉर्मल पेपर ले लीजिए, येलो स्केच पेन ले लो, उससे पूरा अच्छे से फिल कर दो, येलो हो गया, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। रेड कलर के पेन से उस पर अपने और अपने पर्सन के लिए एक स्ट्रॉन्ग अफर्मेशन लिखें, ऐसे जैसे कि आप दोनों एक दूसरे के साथ लॉयल हैं, फेथफुल हैं, एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं, रेस्पेक्ट है और शादी भी करने हैं। ओके, सो इस तरह से एक पॉजिटिव अफर्मेशन भाषा में लिखना है, आप प्लीज़ लिखिए।
जिस भी
लिखने के बाद वो पेपर को अच्छे से फोल्ड कीजिए अपने नाम के साथ, नेम्स होने चाहिए आप दोनों के। फोल्ड करके उसको इस शुगर स्पेल वाले जार में डाल दीजिए और इसको बंद करके कहीं टाइट रख दो, आप कहीं छुपा के रख दो, पड़े रहने दो इसको, ठीक है। ये चीज़ हेल्प करती है, आप प्लीज़ करके देखें इसको। ऑलराइट, सो ये हो गया एंड बस इनफ है।
इतना
वैसे full moon पे हम लोग पहले भी बहुत कुछ कर चुके हैं, बहुत सारे डिफरेंट टेक्निक्स देते रहते हैं, उनमें से भी अगर आप चाहें तो कुछ टेक्निक्स को आप रिपीट कर सकते हो। अच्छा, एक चीज़ बता देती हूँ यहाँ पे, ये मत लिखिएगा गॉडेस हिकाटे की चाबी हम अभी चार्ज कर सकते हैं। गॉडेस हिकाटे की चाबी हम हमेशा न्यू मून पे ही एनर्जाइज करते हैं, चार्ज करते हैं, full moon पे नहीं।
तो full moon
okay, is basically कि आप लोग अपने अपने जितने भी विशेष से रिलेटेड जो भी RITUAL टेक्निक कर सकते हैं ज़रूर करें। ओके, full moon पे अपने स्पेसिफिक पर्सन को लव वाइब्स भेजना बिल्कुल ना भूलें। बहुत एनर्जाइज डे होता है। कभी कभी एनर्जी इतनी हाई होती है कि हमें ही कभी कभी ना ये एनर्जी नेगेटिव भी बनाती है। full moon के आसपास आपको लगेगा इमोशंस बहुत हैवी हो रहे हैं, बहुत हाई हो रहे हैं। कभी कोई सैड फील करता है, कभी कोई बहुत अच्छा फील करता है, क्योंकि एकदम डायरेक्ट एनर्जीज आती हैं। तो बॉडी का अलग अलग वे में रिस्पॉन्ड करने का तरीका है, that's it. ठीक है, तो ज़्यादा परेशान ना हो, जितना लाइटर रहोगे, अगर ऐसा कुछ लग रहा है कि डाउन फील कर रहे हो मॉर्निंग से, या त्यौहार का टाइम भी है स्टिल, फिर भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सैडनेस है, थोड़ी देर आराम से बैठो, भारा शर्वा का जाप करो। कल तो वैसे भी शंकर जी का दिन है, भारा शर्वा से अच्छा कोई वर्ड ही नहीं है कल के लिए। ओके, सो यस, इस चीज़ को ध्यान में रखें। एंड पूर्णिमा है कल, 19 तारीख है, 19 अगस्त है, तो कल का गोल्डन मिनट मिस मत करना। इंपॉर्टेंट रहता है गोल्डन मिनट में, एक मिनट का काम है करना, कुछ नहीं है, बस उस मिनट को थोड़ा सा अलार्म सेट कर लो, जैसे ही मिनट होने वाला होगा अपनी विशेष रिपीट कर लो 4-5 बार, क्या जाता है, राइट। हो सकता है कि कुछ मिरेकल हो जाए आपके लिए। जो गोल्डन मिनट की हम बात करते हैं कि सरस्वती का वास हमारी ज़बान पे उस एक मिनट के लिए होता है, ठीक है। तो आपको, आप बिना दिमाग लगाए, जब कोई RITUAL टेक्निक हम बताते हैं ना, प्लीज़ don't, वहाँ पे ना कुछ अपना साइंस मत लगाओ, चीज़ों की अपनी एनर्जी है। पूजा और इस तरह के RITUAL में कोई बहुत ज़्यादा लॉजिक्स नहीं होने चाहिए। सिंपल अपने दिल से, सच्चे दिल से और बिल्कुल सरेंडर की भावना से हमने किया, छोड़ दिया। Let universe and energies decide and do their work, उनको करने दो अपना काम, ठीक है। सो बहुत सिंपल तरीके से करना है ये सारी चीज़ों को। एंड यस, गोल्डन मिनट की बात कर रही थी मैं, तो 19 तारीख है और 8वां महीना है, 7:08 का।
होता है
7:08 सुबह भी, 7:08 रात का भी, मतलब हाँ रात ही हो गई ना, रात का भी। तो दोनों मिनट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, दोनों मिनट में आप अपने विशेस बोल सकते हैं। सुबह अलग विश, रात को अलग विश कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। ओके, एम का उच्चारण ज़रूर कर लें बोलने से पहले, और कल कोशिश करें क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट डे है, कोई नेगेटिव टॉक्स नहीं, कोई गॉसिप नहीं, अपने आप को हाई वाइब में रखें, पॉजिटिव बोलें जितना हो सके। सारा दिन अपने लिए अफर्मेशंस दें। भारा शर्वा बोला है मैंने, प्लीज़ आप सभी भारा शर्वा रिपीट करें। कल इंपॉर्टेंट डे है, शिव जी का दिन है, आखिरी सोमवार है, बहुत मिराकुलस है। ओके, बाकी जो लोग विष्णु भगवान की पूजा अर्चना करते हैं पूर्णिमा को, वो वैसे ही करेंगे। विष्णु सहस्त्रनाम का जाप कर सकते हो, श्री राम के नाम का जाप कर सकते हैं आप लोग। Okay, so that's all, thank you so much and yes, Rakshabandhan की सबको हार्दिक शुभकामनाएं। That's all, thank you, God bless you all.